नमस्ते सदा वत्सले मातृभूमि, जय हिंद दोस्तों। पाकिस्तान ने भारत का मुकाबला करने के लिए चीन से एस एच फिफ्टीन howitzer खरीदी है और इसके बारे में मैंने कल डिफेंस अपडेट में भी जानकारी दी। इस howitzer को मुख्य रूप से पहाड़ी इलाकों में भारत के साथ लगी सीमा पर तैनात किया जाएगा। चीन में बना यह हथियार 155 mm की गोली दाग सकता है। इस howitzer को ट्रक की चेसिस पर फिट किया गया है। ऐसे में इसे आसानी से एक जगह से दूसरी जगह पर कम समय में तैनात किया जा सकता है। कहा जा रहा है कि चीन से पाकिस्तान ने 2019 में 236 यानी कि 236 H H fifteen एक सौ पचपन एम एम howitzer खरीदने की डील की थी। इसमें से कुछ यूनिटों को इसी साल पाकिस्तान को सौंपा गया। साल 2018 में भी यह howitzer कराची में एक डिफेंस एक्सपो में दिखाई गई थी और तभी बता दिया गया था कि पाकिस्तान ने इस howitzer की टेस्टिंग भी कराची के पास के पहाड़ी इलाकों में की थी। चीन का यह नया 155 mm ट्रक माउंटेड howitzer पहली बार 2017 में भी देखा गया था। एस एच फिफ्टीन howitzer चीन के पुराने एस एच वन तोप के डिजाइन पर आधारित है। इसे मुख्य रूप से निर्यात यानी कि एक्सपोर्ट करने के लिए बनाया गया था। अब चीन ने नए एस एच फिफ्टीन howitzer में कई सुधार किए हैं। एस एच फिफ्टीन को चीनी सेना ने 2018 या 2019 में पीसीएल 181 के नाम से अपनी सेना में शामिल किया था। इस howitzer को चीन की पुरानी पीएल 66 फील्ड howitzer की जगह तैनात किया गया था और चीन ने पहली बार 2019 में एक सैन्य परेड के दौरान इस ऑपरेशनल howitzer को सार्वजनिक रूप से प्रदर्शित भी किया था। इस howitzer की रेंज तिरपन किलोमीटर बताई गई है। यह howitzer 155 mm के नाटो गोलों को दाग सकती है। इसके साथ साथ ये कन्वेंशनल गोला बारूद भी दागने में सक्षम है। इसे ऑपरेट करने के लिए पांच से छह क्रू मेंबर्स की जरूरत होती है। इस हथियार को सिक्स इंटू सिक्स पहिए वाली शनाक्सी ट्रक की चेसिस पर फिट किया गया है। इस ट्रक का कैबिन बुलेट प्रूफ बनाया गया है। कैबिन में लगी खिड़कियां और विंडशील्ड बुलेट प्रूफ है। इसके एक ट्रक पर 60 राउंड गोला बारूद लेकर जाने के लिए चार बॉक्सेस लगे हुए हैं। इस howitzer को चीन के सरकारी हथियार निर्माता कंपनी नॉर्दर्न इंडस्ट्री कॉर्पोरेशन ने बनाया है। कंपनी ने दावा किया कि इस howitzer को पहाड़ी मैदान और दलदली इलाकों में आसानी से इस्तेमाल किया जा सकता है। कई रिपोर्ट्स में यहां तक भी दावा किया गया है कि चीन का यह howitzer परमाणु गोले दागने में सक्षम है। हालांकि इसकी कोई विश्वसनीय जानकारी किसी के पास नहीं है और कोई पुष्टि भी हम नहीं करते हैं। यही नहीं, पाकिस्तान ने चीन से वीटी चार टैंकों को भी खरीदा है। इस टैंक का निर्माण भी चीन की सरकारी बख्तरबंद वाहन कंपनी नरेंको करती है। वीटी फोर टैंकों की डिलीवरी पिछले साल अप्रैल से शुरू हुई थी। हालांकि अभी इसके कितने यूनिट सौंपे गए हैं इसको लेकर कोई जानकारी नहीं मिली है। थाईलैंड और नाइजीरिया के बाद पाकिस्तान तीसरा देश है जिसने चीन से ये टैंक खरीदे हैं। पिछले साल सितंबर में पाकिस्तानी सेना ने बख्तरबंद कोर में इन्हें शामिल किया और बाद में टिल्ला फील्ड फायरिंग रेंज में इस टैंक का टेस्ट किया था। चीन के V T four main battle tank को एमबीटी थ्री थाउजेंड के नाम से जाना जाता है। ये चीन का तीसरी पीढ़ी का मेन बैटल टैंक है और चीन ने इस टैंक को दूसरे देशों को बेचने के लिए बनाया है। बावन टन वजनी ये टैंक 10.10 मीटर लंबा और 3.4 मीटर चौड़ा है। इस टैंक को तीन क्रू मेंबर मिलकर चला सकते हैं। इसमें एक ड्राइवर, दूसरा कमांडर और तीसरा गनर होता है। इसका मुख्य हथियार 125 एमएम की गन है और इसमें टर्बोचार्ज इंजन लगा हुआ है जो टैंक को 1300 हॉर्स पावर की ताकत देता है। यानी कि दोस्तों पूरी तरीके से भारत को एंगेज करने में लगा हुआ है चीन, ताकि भारत पाकिस्तान के साथ उलझा रहे और चीन अपनी इंक्रोचमेंट की जो नीति है, यानी कि अतिक्रमण की जो नीति है, उसे आगे बढ़ा सके और अरुणाचल को अपने में मिला सके। तो ये पूरा का पूरा जो सिनेरियो है वो चाइना की एक रणनीति है जिसके तहत वो पाकिस्तान को सक्षम बना रहा है और भारत को इंगेज करने की कोशिश कर रहा है। हालांकि ऐसा दम नहीं है अब चीन के अंदर भी कि वो भारत को इंगेज कर सके। भारत के पास अपनी पूरी फोर्स है, अपने हथियार हैं और भारत पूरी तरीके से दो फ्रंट वॉर के लिए तैयार हो चुका है। और एस फोर हंड्रेड भारत के पास आ चुका है। इसके अलावा भारत के पास अपने खुद का पिनाका है, के नाइन वज्र है, काफी सारे हथियार हैं जिनसे पाकिस्तान की तो बात हम नहीं करेंगे, लेकिन चाइना को भी अच्छी तरीके से सबक सिखाया जा सकता है। आपको क्या लगता है comment सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। मिलता हूं वीडियो के साथ, चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।